आपने अक्सर टीवी या फिल्मों में देखा होगा कि अगर महिला को उल्टी आ रही है, चक्कर आ रहे हैं या महिला को कुछ खट्टा खाने का मन हो रहा है तो इसका मतलब है कि वह प्रेग्नेंट है। लेकिन जनरली ऐसा नहीं होता है। आज इस वीडियो के द्वारा हम बात करेंगे कि प्रेगनेंसी होते समय अलग-अलग क्या-क्या सिम्टम हो सकते हैं। सबसे पहले मैं आप सबको क्लियर कर दूं कि चाहे गर्भ में लड़का हो या लड़की हो या ट्विंस प्रेगनेंसी हो या सिंगल प्रेगनेंसी हो, इन सब सारे प्रेगनेंसी के माध्यम से प्रेगनेंसी के सिम्टम्स जो होते हैं उसमें कोई बदलाव नहीं आते हैं। प्रेगनेंसी कब कंफर्म मानी जाती है? जब तक कि आपका पीरियड मिस ना हो। लेकिन पीरियड मिस होने से पहले भी आपके बॉडी में कुछ ऐसे साइन हैं, सिम्टम है जो आपको दिख सकते हैं। जैसे कि प्रेगनेंसी होने से पहले, पीरियड मिस होने से पहले ये साइन आपको बता सकती हैं कि आप प्रेग्नेंट होने वाले हो। पहली नंबर, ब्रेस्ट में भारीपन होना या पेन होना। दूसरी, थकान महसूस हो सकती है। तीसरी, बार-बार आपको टॉयलेट जाना पड़ सकता है। अगली, आपके पेट में कभी-कभी क्रैम्प्स भी फील हो सकते हैं। ये सारे सिम्टम्स जो है आपके पीरियड मिस होने से पहले भी नजर आ सकते हैं, जिसे आप इजीली अंदाजा लगा सकते हैं कि आपकी हाल ही में पीरियड मिस होने वाली है, आप प्रेग्नेंट होने वाले हो। लेकिन ये सब सिम्टम्स भी यदि आपके बॉडी में दिख रहे हैं, नजर आ रहे हैं, तो इसके बेस पे भी बोलना ये थोड़ी सी मुश्किल है कि आप प्रेग्नेंट होने वाले हो। सो प्रेगनेंसी के पूरी तरह से क्लियर कंफ्यूजन को दूर करने के लिए क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं, वीडियो को पूरी वॉच जरूर करें। सो पीरियड मिस होने के बाद एक दो हफ्ते तक जिन सिम्टम के बारे में पहले मैंने आपको बताई है इस वीडियो में, उन सब सारे सिम्टम्स के अलावा आपको कुछ और सिम्टम्स भी नजर आ सकते हैं, जैसे कि जी मिचलाना, उल्टी आना, आपके प्राइवेट पार्ट से डिस्चार्ज होना, ज्यादा भूख लगना इत्यादि भी हो सकते हैं। ये सब सारे सिम्टम्स आपको आपकी बॉडी में पहले तिमाही यानी कि शुरू के बारह हफ्ते तक आपको देख सकते हैं। कई बार इन सिम्टम्स के अलावा आपको कब्ज भी हो सकते हैं, मूड स्विंग्स भी हो सकते हैं, आपको एसिडिटी भी हो सकती है। ये कब्ज की जो शिकायत होती है प्रेगनेंसी के शुरुआती महीने में भी होती है। ये होना नॉर्मली है, जो हर एक प्रेग्नेंट महिला के बॉडी में ये सिम्टम नहीं भी दिखते हैं।
और दूसरी जो एसिडिटी होती है वो आपके मूड स्विंग्स यानी कि चटपटा खाने की वजह से भी हो सकते हैं। अगली आपकी फूड क्रेविंग बहुत ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि जी मिचलाने की वजह से आपके अनेकों प्रकार के फूड पे आपका मन जा सकता है। ये नॉर्मली हर एक प्रेग्नेंट महिलाओं के साथ होता ही है। कुछ प्रेगनेंसी ऐसे होती है जिनमें आपके जिनमें आपको वजाइनल डिस्चार्ज भी हो सकते हैं, आपके पेट में बहुत ज़्यादा पेन भी हो सकते हैं, जिनके जिससे आपको बहुत ज़्यादा चक्कर आने की संभावना हो सकती है और आपको बेहोशी भी हो सकती है। अगर आपकी प्रेगनेंसी के शुरुआती महीने में अगर आपके बॉडी में ऐसे सिम्टम दिखाई देते हैं तो इन सिम्टम को आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए, आपको इमीडिएटली डॉक्टर को संपर्क करना चाहिए। I hope कि ये वीडियो के द्वारा आपको मन की कंफ्यूजन दूर हुई होगी और अच्छी जानकारी मिली होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you, thanks for watching.